हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में can not access share folder. इस तरह का error आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च कर लेना है विंडो फीचर। इस तरह से सर्च कर लीजिएगा। सर्च करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा turn window feature on off. इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा S M B one point zero. यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं इस तरह से आपके केस में भी मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद इसके पीछे आप देखेंगे तो यहाँ पे प्लस का निशान होगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सेकेंड ऑप्शन दिख जाएगा S M B one point zero C I F client. इसको आपको यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। इस तरह से इसको टिक मार्क कर दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये फीचर इनेबल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रीस्टार्ट नाउ के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यदि फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आपके केस में डेस्कटॉप के ऊपर आइकन होगा, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करके आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके कंट्रोल पैनल ओपन कर लीजिएगा। ओपन होने के बाद यदि आपके केस में इस तरह से नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको कैटेगरी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको दिख जाएगा चेंज एडवांस शेयरिंग सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिख जाएगा, प्राइवेट, गेस्ट, ऑल नेटवर्क। यदि आप प्राइवेट क्लिक करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा turn on network discovery on है या नहीं। यदि ये टिक मार्क नहीं होगा तो इसको टिक मार्क कर देना है। ऐसे ही आपको क्या करना है, यहाँ पे चेक कर लेना है ये टर्न ऑन है या नहीं। यदि ऑफ होगा तो इसको भी आप ऑन कर लीजिएगा।
इसके बाद यहाँ पे आप सेव पे क्लिक करके बाहर आ सकते हैं। यदि आप गेस्ट के लिए करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी आपको सेम करना है। यदि ऑल नेटवर्क के लिए करना चाहते हैं तो यहाँ से भी ऑल नेटवर्क के लिए कर सकते हैं। यदि आपको पासवर्ड ऑफ करना होगा तो यहाँ से पासवर्ड ऑफ कर सकते हैं। यदि ऑन करना है तो ऑन कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी आपको ये सेम सेटिंग मिलेगा, यानी शेयरिंग ऑन कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करके इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करना है। सर्च पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है सर्विसेज। सर्विसेज टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से सर्विसेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है फंक्शन डिस्कवरी। यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा, स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है फंक्शन डिस्कवरी प्रोवाइडर होस्ट। आप देख रहे हैं इस तरह से आपके केस में भी ये मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्टर टाइप के आगे मैनुअल होगा तो यहाँ पे क्लिक करके आपको ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करते हैं ये इनेबल हो जाएगा, इस तरह से स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे रनिंग लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसी के नीचे आपको दिख जाएगा फंक्शन डिस्कवरी रिसोर्स पब्लिकेशन, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे भी आपको स्टार्टर टाइप में मैनुअल होगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद ये रनिंग हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है एस एस डी पी। यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा एस एस डी पी। यहाँ पे आपको दिख जाएगा एस एस डी पी डिस्कवरी। यहाँ पे आपको दिख रहा है इस तरह से आपके केस में भी मिल जाएगा। इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे भी स्टार्टर टाइप में मैनुअल होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करते हैं इस तरह से रनिंग हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, फिर से स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है यूपीएनपी। यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा, आपको दिख जाएगा यूपीएनपी डिवाइस होस्ट। इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद स्टार्ट पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद ये रनिंग हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को फिर से रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा, आपका जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.